एक बार की बात है कानपुर के एक शहर में संगीता अपने पती रमेश, सास सुजाता और नंद अनन्या के साथ रहती थी संगीता बहुत कंजूस थी वो हर चीज में कंजूसी करती रहती थी एक दिन उसकी सास सुजाता संगीता से कहती है संगीता बहू मैंने तुझे एक बाल्टी पाने गरम करने के लिए कहा था तोने आधी बाल्टी ही पाने गरम किया है ऐसा क्यों किया मा जी गीजर खराब हो गया है तो गैस पर पानी गरम करना पड़ता है एक बाल्टी पानी के लिए बहुत सारी गैस बरबाद हो जाएगी इसलिए मैंने आधी बाल्टी पानी गरम किया वैसे भी गैस बहुत महंगा है इसलिए मैंने आधी बाल्टी पानी ही गरम किया माजी थंड में नहाने के लिए आधी बालती पानी भी बहुत होती है सुजाता कभी पानी को देखती तो कभी बहु को देखती क्योंकि अब घर की सारी चीजों का हिसाब किताब बहु जो संभालती थी तो सुजाता उससे क्या बहस करती इसलिए वो संगीता को कुछ नहीं कहती और ठंडे पानी से नहा लेती है एक दिन संगीता की नंद अनन्या संगीता से कहती है भावी मुझे एक साड़ी खरीदनी है कॉलेज का फेरविल है ना इसलिए सभी लड़कें डिजाइनर साड़ी पहन कर आएंगी तो मैंने भी सोचा मैं क्यों न एक नहीं साड़ी खरीद लूँ डिजाइनर साड़ी तो बहुत महंगी आएगी अनन्या मैं क्या कह रही थी कि मेरे पास एक बहुत अच्छी साड़ी रखी है मैं उस साड़ी को थोड़ा कढ़ाई कर देती हूँ तुम पर बहुत अच्छा लगेगा भावी ये कितना अजीब हो जाएगा अरे मुझे कढ़ाई करनी आती है तुम चिंता मत करो मैं वो साड़ी एकदम मस्त बना दूँगी अनन्या को अपनी भावी संगीता पर बहुत गुस्सा आता है लेकिन भावी बड़ी थी तो वो कुछ नहीं बोलती है और अनन्या संगीता की बात मान लेती है संगीता अपनी साड़ी को कढ़ाई करके अनन्या को दे देती है अनन्या जब वो साड़ी पहन कर कॉलेज जाती है तो क्लास की सभी लड़कियां उसका मज़ाग उड़ाती है अनन्या रोते हुए घर आती है और संगीता से कहती है भाबी आपके बज़े से कॉलेज में सभी लड़कियों ने मेरा मज़ाग उड़ाया इतना अच्छा तो साड़ी कड़ाई करके दिया था मैंने तुम्हें तुम्हारी सहेलियों को कड़ाई का कोई नौलिज नहीं होगा इसलिए अस रही होंगी ये सारी बाते सुजाता सुन लेती है और अनन्या से कहती है सुजाता के समझाने पर अनन्या चुप हो जाती है लिकिन वो अपनी भावी से बहुत गुसा थी अब संगीता के कंजूसे की हद ही हो गई थी घर में कुछ खतम हो जाता तो वो कुछ दिन बाजार से वो समान लेकर ही नहीं आती थी और परोसियों से मांग कर काम चलाती थी एक दिन परोस की एक औरत मधू संगीता के पास आती है और उससे कहती है संगीता मेरे घर में महमान आ गई है और दूद खतम हो गया है थोड़ा सा मुझे दूद दे दो दूद अभी लाती हूँ संगीता दूध लेने चली जाती है और जाते जाते सोचती है इसके यहां से मैं सामान मांग कर लाती हूँ नहीं दिया तो बुरा मान जाएगी एक काम करती हूँ देही देती हूँ संगीता एक गिलास में थोड़ा सा दूध लेकर आती है ये लो मधू, थोड़ा सा दूद थोड़ा सा? आपने ही तो कहा था, थोड़ा सा ही दूद चाहिए मधू संगीता की चलाकी समझ जाती है और बिना दूद लिये वहां से चली जाती है और कहती है, हर रोज समान मांगने आ जाती है जब मैंने सामान मांगा तो कंजूस की तरह थोड़ा सा दूद लेकर आई अब मुझे कुछ मांगने आए तब बताती हूँ मैं ऐसे ही समय बीटा गया लिकिन संगीता के कंजूसी की आदत खतम नहीं हो रही थी एक दिन सुजाता संगीता से कहती है अरे बहू मेरे माईके वाले शाम को आ रहे है सुजाता की बात सुनकर संगीता सोचती है महमान आएंगे मतलब खर्चा मैं माजी से कह देती हूँ कि वही अपने माईके चली जाएं क्या हुआ बहू क्या सोच रही है सुजाता माईके जाने की तैयारी शुरू करती है जिसके लिए वो बाजार से बहुत सारी खरीदारी करके आती है ये देखकर तो मानो संगीता को हार्ट अटेक हिया जाएगा ये देखकर संगीता सुजाता से कहती है माजी ये आपने क्या किया अरे बहु खरीदारी करके आई हूँ इतने सालों बाद माईके जा रही हूँ खाली हाथ थोड़ी ना जाऊंगी वहाँ मेरे छोटे छोटे भतीजा भतीजी है और घर में नई बहु भी आई है तो सब के लिए बस कुछ उपहार लेकर आई हूँ संगीता ये देखकर सोच में पड़ जाती है मेरा ही दिमाग खराब था जो मैंने इन्हें माईके जाने के लिए सलाह दिया दो गुना खर्चा करा दिया सुजाता माईके जली जाती है और कुछ दिन वही रहकर आती है जिसके कुछ दिनों बाद ही संगीता की तवियत खराब हो जाती है संगीता को बहुत उल्टिया हो रही थी तभी सुजाता आती है और संगीता से कहती है क्या हुआ बहु तुम बार बार उल्टिया क्यों कर रही हो सब ठीक है ना माजी पता नहीं क्या हो गया है सुबह से उल्टी हो रही है और चकर भी आ रहे हैं जब सुबह से परिशानी है तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए था ना और तुने मुझे भी नहीं बताया चल मैं तुझे डॉक्टर के पास लेकर चलती हूँ नहीं, नहीं मा जी, मैं ठीक हो जाऊंगी. अभी भी पैसे बचाने के लिए सोच रही है, कंजुज कहीं की? जब संगीता डॉक्टर के पास नहीं जाती, तो सुझाता डॉक्टर को ही घर बुला लेती है. जब डॉक्टर घर आती है, तो संगीता का चेक अप करती है और कहती है मुबारक हो आपकी भभू मा बनने वाली है इसका ख्यार रखेगा घरवालों को ये खुस्क खबरी सुनाकर डॉक्टर वहां से जली जाती है संगीता और बाकी सब घरवाले इस बात से बहुत खुश होते हैं तबी उसका पती रमेश वहां आता है सुजाता सारी बात रमेश को बताती है और सुजाता अनन्या संगीता के कमरे से बाहर चली जाती है रमेश संगीता से कहता है क्या हुआ अभी तक तो तुम बहुत खुश थी अचानक से उदास क्यों हो गई कुछ नहीं हुआ जी मैं खुश ही हूँ कंजूस तुम यही सोच रही हो ना कि बच्चा होगा तो घर का खर्चा बढ़ जाएगा संगीता तुम मा बनने वाली हो इससे बड़ा सो भागय क्या हो सकता है खर्चे से डर रही हो एक बात बताओ जब बच्चा होगा तो लोगों को दावत भी तो देनी पड़ेगी तब तो तुम पागल ही हो जाओगी इतना कहकर रमेश हसने लगता है और संगीता सोच में पढ़ जाती है मैंने तो यह सोचा ही नहीं था कितना सारा खर्चा हो जाएगा संगीता का बहुत ख्याल रखते है नौ महीने कब बीच जाते हैं पता ही नहीं चलता और संगीता का डिलिवरी का समय भी आ जाता है संगीता इक प्यारे से बेटे को जरम देती है घर में सब ही खुश हो जाते है अपने पोते को देखकर सुझाता कहती है मैं इसकी बुआ जो हूँ और मुझे महंगा नेक चाहिए सर्षते से काम नहीं चलेगा भाबी अब आपको कंजो से छोड़नी पड़ेगी सोने का हार लूँगी मैं तो अनन्या की बात सुनकर संगीता सोचती है सोने का हार मतलब लाखों का खर्चा हो जाएगा चलो कोई बात नहीं मेरी कंजोस भाबी ने इतने प्यार से सोनी के अंगुठी दे दी यहीं बहुत बड़ी बात है ऐसे ही कुछ दिन बीट गए और संगीता अस्पताल से डिस्चार्ज होकर घर आ जाती है सुजाता रमेश से कहती है बिटा आज बच्चे का छट्टी है आज घर में दावत है सभी महमानों को आने के लिए कह दिया है न तुने हाँ मा अब चंता मत करो मैंने सभी महमानों को आने के लिए कह दिया है बहु खाने पीने के सारे तयारियां हो गई है न संगीता दावत के खर्चे से परिशान थी हाँ माजी हलवाई आ गये हैं सारे पगवान बन रहे हैं पनीर पुलाओ छोले पूरी और मिठे में गुलाब जामुन रसमलाई और आइस क्रीम अरे वाँ भाबे इतना सब कुछ आज तो बहुत दिनों बाद इतना सारा खाना खागर तो मज़ा ही आ जाएगा हमारे कंजूस बहु ने इतना सब कुछ बनवा दिया यही बड़ी बात है माजी अब मैं इतनी भी कंजूस नहीं हूँ अच्छा अगर कोई मदद चाहिए होगे तो बता देना जी माजी हाँ फिर संगीता रसोई में चली जाती है और अपने आप से कहती है हे भगवान इतना सब कुछ बोल तो दिया पर मैंने तो इन में से कुछ भी नहीं बनवाया यहां तक की हलवाई भी नहीं बुलवाया अब क्या करूँ संगीता सोच में पढ़ जाती है कि आखिर करे तो क्या करे बाहर जूट तो बोल दिया था लेकिन अंदर तो कुछ बना ही नहीं था कुछ देर बाद महमान आना शुरू हो जाते हैं संगीता और अनन्या सभी को नाश्ता पानी करवाते हैं कुछ देर तक सभी बाते करते हैं गर में चहल पहल का महौल होता है और कुछ देर बाद खाने का समय हो जाता है सुजाता संगीता से कहती है बहू खाना लगा ले खाना खाने का समय हो रहा है जी माजी अभी लगाती हूँ संगीता किचन में चली जाती है लेकिन बहुत देर हो जाती है वो बाहर ही नहीं आती सुजाता उसे आवाज लगाती है संगीता किचन से बाहर आती है और सुजाता से कहती है माजी बावर्ची पनीर और पुलाव खुला छोड़ कर चला गया था जिस कारण दोनों में छिपकली गिर गई थी ये सुनकर सबका मन खराब हो जाता है अच्छा एक काम कर छोले पूड़ी रसगुला और रसमलाई बची होगी न वही लेकर आ ठीक है माजी संगीता दोबारा किचन में जाती है और बर्तन जोरो से पटकने लगती है तभी सुजाता चिलाते हुए संगीता से कहती है अरे भाई ये किचन में क्या हो रहा है इतने सारे बर्तन कैसे गिर रहे है संगीता रोती हुई आती है और सुजाता से कहती है माजी मैं खाना लगाने जा रही थी कि बिले रसोई में आकर खूद गई और सब कुछ गिरा कर भाग गई हे भगवान ये क्या हो रहा है आज इज़त के धज्यां उड़ जाएगी मा जी एक काम करती हूँ मैं दाल चावल ही बना कर परोज देती हूँ बाकी पकवान तो अभी बन नहीं सकते ना हाँ हाँ ठीक है अब कर भी क्या सकते है पर जल्दी बना कर लाना जाओ जल्दी संगीता किचन में जाती है और कुछ दिर इंतजार करने लगती है और कहती है मैंने तो पहले से ही दाल चावल बना कर रखे हैं थोड़ी देर रुक कर उसके बात खाना लगा देती हूँ थोड़ी देर के बाद जब संगीता खाना लगाने जाती है तो उसके हाथ से दाल का पतीला जमीन पर गिर जाता है पतीले की आवाद सुनकर सुजाता कहती है अब क्या हुआ उस टाइम से कुछ न कुछ गिराए जा रही है पता नहीं आज इसे क्या हो गया है इस बार सुजाता किचन में जाती है और देखती है कि पूरी दाल जमीन पर गिरी है ये सब देखकर वो संगीता से कहती है आज तो मैं महमानों के सामने नजर नहीं मिला सकती निलाम कर दी आज इज़त तुने संगीता रोते हुए कहती है मा जी मैंने ये जान भुच कर नहीं किया गल्ती से हो गया माफ कर दीजिए अरे माफ करने से तो सब कुछ ठीक थोड़ी न हो जाएगा तभी वहां रमेश आ जाता है मा आप चिंता मत करो मैंने सब के लिए ओनलाइन खाना ओडर कर दिया था अनन्या और बुआ मिलकर सबको खाना खिला रही है हे सिता मैया आज तो आपने इज़त बचा ली संगीता जो जैसा करता है वो वैसा भरता है तुमने कोई पकवान नहीं बनाये थे अरे इतनी भी क्या कंजूसी करना देखो इसलिए लास्ट में सच में खाना गिर गया माफ कर दीजी अब मैं कभी भी कंजूसी नहीं करूंगी अब सभी मिलकर खाना खाते है और संगीता अपनी कंजूसी छोड़ देती है संगीता की कंजूसी छोड़ देने पर घर के सभी लोग बहुत खुश हो जाते है और खुशी-खुशी रहने लगते है ये कहानी दो जुडवा बहनों की है जो अभी-भी पैदा हुई थी लेकिन खुश होने की जगह उनकी दादी कमला उन्हें एक कुड़े दान में छोड़ने जा रही थी क्योंकि उनके पैदा होने के तुरंत बाद उनकी मा की मृत्यू हो गई बच्चियों को कुड़े दान में रखकर कमला कहती है भला इन दो लड़कियों को रखकर क्या होगा यही ठीक रहेगा कोई ना कोई इन्हें अपने साथ ले ही जाएगा कमला लड़की नहीं चाहती थी इसलिए वो उन्हें वहाँ छोड़कर चली जाती है कुड़े दान में दोनों लड़कियां जोर जोर से रोने लगती है उनमें से एक काली और एक गोरी थी अगर उनकी माँ जिन्दा होती तो दोनों को गले से लगा लेती मगर अफसोस अब इस दुनिया में इन दोनों का कोई नहीं है वो दोनों लगातार रो रही थी तब ही वहां से एक अमीर आदी की गाड़ी गुजरती है गाड़ी के अंदर सेट हीरा लाल और उनकी पतनी मिनाक्षी बैठी थी मिनाक्षी को बच्चे के रोने की आवाद चुनाई देती है अरे लगता है आसपास कोई बच्चा रो रहा है सेट हीरा लाल गाड़ी रोकते हैं वो दोनों गाड़ी से उतर कर खूड़े दान के पास जाते हैं अरे इन दोनों बच्चीओं को खूड़े दान में कौन छोड़ गया उसके मन में कोई दया नहीं है क्या बच्चियां नवजात लग रही है और उन्हें कोई ऐसी ही छोड़ गया अरे लेकिन अब क्या करना है हमारा कोई बच्चा नहीं है क्यों न हम इन दोनों को रख ले क्या कहा तुमने दोनों को रख ले पागल हो गई हो क्या मिनाक्षी दोनों को ले जाने की जित करती है लेकिन उसके कई बार जित करने का भी कोई फाइदा नहीं हुआ हीरालाल नहीं माना और अंत में वो दोनों सिर्फ गोरी बच्ची को ही लेकर चले गए वो काली बच्ची वहीं पड़ी रही और जोर जोर से रोने लगी उसके भागे में आगे क्या लिखा है क्या वो यही पड़ी रहीगी शायद विधाता ने उसकी किस्मत में कुछ और ही लिखा है कुछ देर बाद वहां एक भिकारन खाना लेकर आई और फुटपात पर बैठ कर खाने लगी इतने में वो बच्ची और जोर जोर से रोने लगी अरे छोटे बच्ची की आवाज लगता है कोई बच्ची रो रही है कुड़े दान के पास से आवाज आ रही है लगता है बिकारन ने उस बच्ची को कुड़े दान में देखा और कहा ये बोल कर वो भिखारिन वहां से जाने लगती है लेकिन उस मासूम सी बच्ची की रोने की आवाद सुनकर वो थोड़ा आगे जाकर रुख जाती है भिखारिन फिर से कोड़ेदान के पास वापस गई भिखारिन को देखकर वो बच्ची चुप हो गई और हसने लगी अरे ये तो मुझे देखकर खुश हो गई अच्छा मैं इसे अपने साथ ले ही जाती हूँ जो होगा देखा जाएगा भिखारिन ने उस बच्ची को सुमन नाम दिया और वो उसे अपने साथ ले गई वहीं दूसरी तरफ हीरा लाल और मिनाक्षी ने अपनी बच्ची का नाम टीना रखा दोनों बहनों की किस्मत में बहुत अलग-अलग चीज़े लिखी थी इस तरह दोनों बहने एक दूसरे से अंजान एक दूसरे से बिछड़ गई ऐसे ही दस साल बीच जाते हैं उधर टीना अमीर के घर बड़ी होती रही और सुमन भिकारिन के साथ रास्तों पर भटकती रही टीना को अच्छे कपड़े, अच्छा खाना और अच्छा खिलोना सब कुछ मिला लेकिन सुमन को कुछ भी नहीं मिला एक वक्त के खाने के लिए उसे लोगों से गाली सुननी पड़ती थी ये बोलकर उस आदमी ने सुमन को धक्का मार के नीचे गिरा दिया सुमन को अब इन सब की आदत हो गई थी इसलिए उसने कुछ नहीं कहा कभी उसे खाना मिलता था तो कभी भूखा ही सोना परता था एक दिन सुमन की मा यानि उस भिकारिन ने उसे एक छोटी सी कृष्ण भगवान की मूर्ती दी और कहा ये ले मेरी प्यारी बच्ची इस मूर्ती को हमेशा अपने पास ही रखना कभी मत खोना कृष्ण भगवान हमेशा तेरी रख्शा करेंगे वो भिकारिन कृष्ण भगवान की बहुत बड़ी भक्त थी धीरे धीरे सुमन भी कृष्ण भगवान की भक्त बन गई वो हर रोध सुभा और शाम कृष्ण भगवान की पूजा करने लगी हरे कृष्ण भगवान आपको तो सब कुछ पता है कि हमारी जिन्दगी में कितना दुख है आप तो दुख दूर कर सकते हो ना दया कीजिए कृष्ण भगवान दया कीजिए वहीं दूसरी तरफ टीना को भगवान पर इतना विश्वास नहीं था वो नास्तिक बन गई थी वो पैसो के एहंकार में अंधी होने लगी थी घर के नौकरों के साथ वो बहुत गुसे में बात किया करती थी अपने नौकरों को जब चाहे तब मारती पीटती थी मैं तुम लोगों से तंग आ चुकी हूँ तुम लोग एक काम ठीक से नहीं कर सकते हो क्या सब को काम से निकाल दूँगी मैं ऐसे डरा धमका कर वो सबसे काम कराती थी कुछ दिनों बाद उसने एक बड़ा सा विदेशी कुता पाल लिया उस दिन के बाद वो सभी नौकरों को उस कुते से डरा डरा कर काम करवाती ऐसे ही कुछ साल और भीट गए सुमन और टीना अब दोनों ही जवान हो चुकी थी हीरा लाल का एक एकसिडेंट के दोरां देहान्त हो गया और इधर वो भिकारिन मर गई उसके बाद से सुमन अकेली रास्तों पर भीक मांगने लगी कुछ पैसे दे दोना साहब मुझे भूक लगी है और कृष्ण भगवान की पूजा के लिए फूल भी खरीदने है सुमन को भीक मांगकर जो भी पैसे मिलते थे उनसे वो सबसे पहले कृष्ण भगवान की पूजा के लिए फूल और मिठाईया खरीदी थी और पूजा करने के बाद ही कुछ खाती थी सुमन की भक्ती से मंदिर के पुजारी बहुत खुश थे वह सुमन वह ऐसी भक्ती मैंने जिन्दगी में कभी नहीं देखी तुई कृष्ण भगवान की सच्ची भक्त है कहा पुजारी जी अगर मैं सच में सच्ची भक्त होती तो कृष्ण भगवान अभी तक मुझे दर्शन दे चुके होते पागल लड़की कृष्ण भगवान ऐसे ही किसी को दर्शन देते हैं क्या लेकिन होसला मतार कृष्ण भगवान बहुत दयालू है एक ना एक दिन तुझे उनके दर्शन जरूर मिलेंगे सुमन उसी आशा में दिन बिताने लगी ऐसे ही एक दिन मंदिर के पास भीख मांगते समय एक अमीर आदमी ने सुमन को बहुत सारे पैसे दिये ये देखकर एक दूसरे भिकारी ने सुमन से कहा उस भिकारी ने वहीं पास में रखा एक डंडा उठाया और सुमन के सर पर मार दिया सुमन के सर से खून निकलने लगा वो दर्द के मारे वहीं बैठ गई वो भिखारी पैसे लेकर भाग गया डंडा सुमन के दिमाग पर लगा था और इस वज़े से सुमन पागल हो गई अब वो हमेशा हसने लगी और यहां वहां भटकने लगी मुझे खाना चाहिए मुझे खाने से बना हुआ घर चाहिए खाना चाहिए अब उसे खाने के लिए नहीं मिल पा रहा था उसे हर कोई भगाने लगा ना तो उसके पास घर था ना ही खाने को कुछ अब सिर्फ कृष्ण भगवान का मंदिर ही उसके रहने की जगा थी पागल होकर भी वो भगवान की पूजा करना नहीं भूली और उस छोटी सी मूर्ती को वो हमेशा अपने पास ही रखती मंदिर में कृष्ण भगवान की पूजा करने के बाद वो मंदिर के बाहर ही भीक मांगने लगी ए साहब पैसे दे दो ना खाना खाना है ऐसे ही सुमन के दिन गुजरते रहे वहीं दूसरी तरफ टीना और भी जादा एहंकारी हो गई सभी उससे परिशान रहने लगे एक दिन उसकी मा मिनाक्षी ने उससे कहा बेटी पैसो का गुरूर अच्छा नहीं है पैसा हो तो गुरूर क्यों ना हो मा पैसो से मैं सब कुछ खरीच सकती हूँ सब कुछ तीना बहुत ही घमंडी हो चुकी थी उसे दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता था एक दिन अचानक से मिनाक्षी की तबियत बहुत जादा खराब हो गई तीना ने सोचा हॉस्पिटल में डॉक्टर को दिखाने से उसकी मा की तबियत ठीक हो जाएगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ डॉक्टर ने तीना से कहा देखिए इनको बहुत भयानक बिमारी हुई है अभी तक इस बिमारी का कोई हिलाज नहीं आया है इसलिए अब सब कुछ भगवान भरोसे है लेकिन डॉक्टर साहग मैं भगवान को नहीं मानती मानना पड़ेगा बेटी अब सब कुछ वही कर सकते हैं डॉक्टर के कहने पर भी टीना ने उसकी कोई बात नहीं सुनी वो मिनाक्षी को लेकर विदेश चली गई लेकिन वहाँ भी डॉक्टरों ने एक ही बात कही कि अब जो भी कर सकता है भगवान ही कर सकता है टीना रोने लगी मा के अलावा और कोई नहीं है मेरा इस दुनिया में मैं क्या करूँ मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा उधर कृष्ण भगवान सब देखी रहे थे उन्होंने टीना और सुमन की परिक्षा लेने के बारे में सोचा उन्होंने एक नवजाद बच्चे को धरती पर भेजा और उसे कूडे दान में रख दिया बच्चा जोर जोर से रो रहा था सुमन ने उसके रोने की आवाद सुनी अरे ये बच्चा यहां क्या कर रहा है मा ने कहा था कि एक दिन मैं भी ऐसे ही पड़ी थी उस दिन अगर मा मुझे लेकर नहीं आई होती तो मैं शायद जिन्दा नहीं होती मैं भी इस बच्चे को अपने साथ ले चलती हूँ सुमन ने उस बच्चे को गोध में उठाया और अपने साथ ले जाने लगी बच्चे को देखकर आसपास के लोग सुमन पर हसने लगे वो देखो पगली के बच्चा हुआ है लेकिन सुमन को कोई फरक नहीं पड़ा ये देखकर कृष्ण भगवान बहुत खुश हुए वहीं दूसरी तरफ टीना अपनी मा को लेकर दोबारा से अपने घर वापस आ गई थी साथ ही वो अपनी मा को लेकर बहुत परिशान थी और उसके मन में भगवान को लेकर थोड़ी थोड़ी आस्था आने लगी थी वो सोचने लगी कि शायद अब सच में भगवान ही कुछ कर सकते हैं कृष्ण भगवान धर्ती पर आए और उन्होंने एक साधू का रूप धारन किया साधू बन कर वो टीना के घर गए टीना ने साधू को देख कर प्रणाम किया साधू ने कहा बिटी मदन नगरी में कृष्ण भगवान का एक मंदिर है वहाँ जाकर अपनी मा के लिए प्रात्ना कर कृष्ण भगवान तेरी मा को ठीक जरूर कर देंगे टीना ने साधू की बात मानी वो मदन नगरी के मंदिर में चली गई ये वही मंदिर है जहां सुमन भीक मांगती है इसी मंदिर में सुमन भी पूजा करती है टीना ने भी बहुत सारे फूल और मिठाई लेकर कृष्ण भगवान की पूजा की और फिर मंदिर के बाहर निकली बाहर सुमन उस बच्छे को गोद में लेकर भीक मांग रही थी मालकिन कुछ पैसे दे दो ना भगवान तुम्हारा भला करेगा सुमन को देखकर पता नहीं टीना को क्या हुआ टीना ने सुमन को सौ रुपे दे दिये टीना ने पहली बार किसी भिखारी को पैसे दिये थे तभी अचानक एक चमतकार हुआ वो बच्चा गायब हो गया और उसकी जगह पर सुयम क्रिशन भगवान प्रकट हो गए ये क्या क्रिशन भगवान आप सुयम आए हैं मैं कहीं सपना दो नहीं देख रही लगता है मेरे सिर पर चोट लगने की वज़े से मुझे ये सब दिख रहा है ऐसा तो हो ही नहीं सकता क्रिशन भगवान सुमन के सिर पर हाथ रखते हैं उनके हाथ रखते ही और वो पूरी तरह से ठीक हो जाती है ये देख सुमन हैरान रह जाती है ये सच है ये मैं ही हूँ तुम तो कब से मुझे देखना चाहती थी मैं तुमारी परिक्षा ले रहा था टीना क्यों बोल रही है हम दोनों एक दूसरे की क्या लगते हैं तुम्में एक दूसरे की बहन हो इसके बाद कृष्ण भगवान ने उसका सब कुछ बताया सब कुछ सुनकर दोनों की आँखों में आसू आ गए दोनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया बहन मेरी बहन कहा थी तू इसके बाद कृष्ण भगवान ने टीना की मा को भी ठीक कर दिया और वो वहाँ से चले गए सुमन को देखकर मिनाक्षी ने कहा मैं उस दिन तुम दोनों को लेकर आना चाहती थी पर ला नहीं पाई लेकिन मैं खुश हूँ कि मुझे आस दोनों बेटियां मिल गई ये बोलकर मिनाक्षी ने दोनों को गले लगा लिया और उसके बाद सभी खुशी खुशी रहने लगी कुंजपूर गाउं में दो औरते रहती थी एक का नाम मालती और दूसरी का नाम पार्वती था मालती बहुत गरीब थी वहीं पार्वती बहुत अमीर थी दोनों एक दूसरे के पडोसी थे मालती की एक बेटी थी उसका नाम तारा था वहीं पारवती की भी एक बीटी थी जिसका नाम सोना था तारा और सोना दोनों एक ही दिन पैदा हुए थे इसलिए उनकी एज भी बिल्कुल सेम थी सोना एक बड़े स्कूल में पढ़ती थी जबकि गरीब तारा एक सरकारे स्कूल में जाती थी तारा की मा मालती पारवती के घर में जाडू पोछा का काम किया करती थी वहीं काम करके मालती के घर का रोजी रोटी चलता था कभी कभी पारवती के घर का बचा कुछा खाना मालती घर ले जाती थी और उसे ही दोनों मा बेटी खाकर सोजाया करती थी एक दिन तारा अपनी मा से पोचती है मा अब सोना के घर से खाना क्यों ले आती हो बिटा उनके घर में जो खाना बच जाता है मैं वो ले आती हूँ जिससे उनका खाना बरबाद भी नहीं होता और हमारा पेट भी भर जाता है और इससे हमारे खाने का खर्चा भी बच जाता है पैसे बचाएंगे बिटी, तभी तो कुछ होगा ताकि मैं पैसे जोड़कर तुमें अच्छे से पढ़ा लिखा सकूं ताकि तुम मेरी तरह लोगों के घरों में काम ना करो बल्कि एक अच्छी नोकरी कर पैसे कमाओ वो सब तो ठीक है पर शाम को जब मैं खेलने जाती हूँ तो सोना मेरा बहुत मजाक उड़ाती है वो सब को कहती फिरती है कि हम उनके घर का बच्चा हुआ खाना खाते है मुझे बहुत बुरा लगता है मा ये सब सुनकर मा अगर आप उनके घर काम करना छोड़ देंगी तो सोना मेरा मजाक नहीं उड़ाएगी तुम इंटम बातों को मत सोचो वो अमीर लोग है अगर मजाक उड़ाती भी है तो हमें कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए बिटा अगर मैंने नोकरी छोड़ दी तो उनके पास कोई और नोकरानी आ जाएगी लेकिन मुझे काम देने वाला कहां से मिलेगा आप सही कह रही हो तारा एक समझदार लड़की थी मालती कल मेरी बेटी सोना का जनम दिन है कल घर पर बहुत बड़ी पाटी है पाटी में बहुत सारे लोग आएंगे तुम्हें बहुत सारा काम करना होगा सब कुछ की देख रेक तुमें ही करनी होगी इसलिए एक काम करो आज राद तुम यहीं सो जाओ पर दीदी, मेरी बेटी घर पर मेरा इंतजार कर रही होगी, वो मेरे बगर सो नहीं पाएगी, मुझे घर जा नहीं होगा, कल सुभा मैं जल्दी आ जाऊंगी, आप चिंता ना करे, मैं सारा काम अच्छे से समहाल लूँगी ठीक है मालती, कल सुभे जल्दी आ जाना ठीक है दीदी, मालती अपने घर चली जाती है, तारा घर पर अपनी मा मालती का इंतजार कर रही थी, अपनी मा को देखकर तारा दोड़ती हुई उनके पास आई और उन्हें गले से लगा लिया ओ, मुझे देर हो गई ना बीटी आने में, तुमने कुछ खाया नहीं होगा, चलो बैटकर खाना खाते हैं फिर मालती प्लेट में खाना निकालती है और अपनी बीटी को खेलाती है, खाना खाते खाते तारा बोलती है मा, कल आप काम पर मत जाना, सारा दिन मेरे साथ ही रहना क्यूं? क्या हुआ बिटी? याद करो मा, कुछ देर सोचने के बाद मालती को याद आया कि कल तारा का भी जनम दिन है अरे हाँ, कल तो मेरी प्यारी बिटिया का भी जनम दिन है हाँ मा तो आप कल मेरे साथ सारा दिन रहेंगी न मालती ने अपनी बिटिया को गले से लगाया और भूली परंतु बिटी कल मुझे काम पर जाना ही होगा क्यूंकि कल सोना बिटिया का भी जनम दिन है और वहाँ पर बहुत बड़ी पाटी रखी है दीदी ने तो मुझे आज रात वहीं रुकने के लिए बोला था परंतु मैं तुम्हारे लिए घर आ गई इसलिए कल तो मुझे सुबह जल्दी जाना ही होगा वहाँ बहुत सारा काम होगा अगर मैं नहीं गई तो दीदी मुझे काम पर से निकाल देगी मालती की बाते सुनकर तारा उनसे दोर हटकर एक कोने में गुसे से बैठ गई मेरी लाडो ऐसे गुसा नहीं होते मेरी मजबूरी को समझो क्या मेरा दिल नहीं करता कि मैं अपनी बेटी के जनम दिन पर उसके साथ रहू पर मैं क्या करूं बेटा पापी पेट पालने के लिए मुझे काम पर तो जा नहीं होगा और आगे तुम्हारे भविशे की भीतोशिंता करनी है जनम दिन तो हम फिर भी मना लेंगे जीवन वैतीत करने के लिए पैसा और खाना ये दोनों बहुत जरूरी है मेरी बात को समझो बिटी ये सब बोलकर मालती की आँखे नम हो गई मा के आखों में आसू देखकर तारा को अच्छा नहीं लगा और वो मा से चाकर लिपट गई और बोली चलो कोई बात नहीं मा एक काम करते हैं मैं कल आपके साथ चलूँगी काम पर मुझे आप अपने साथ लेकर वहां चलना मैं वहां एक कोने में खड़े होकर पाटी देखूंगी ठीक है मेरी बच्ची अगले दिन सुभा जल्डी उठकर दोनों मा बेटी काम पर गई वहां पहुँचकर तारा ने देखा कि घर को बहुती सुंदर गुबबारों से सजाया गया था बेटी तुम यही कोने में बैठे रहो मैं घर का काम करने जा रही हूँ मालती अपनी बेटी तारा को घर के एक कोने में बठा कर काम करने चली गई घर में तरह तरह की पकवान बन रहे थे महमानों का आना जाना लगा हुआ था गाने चल रहे थे बहुती चहल पहल का माहुल बना हुआ था ये सब तारा अपनी भोली निगाहों से देख रही थी ऐसी ही शाम हो जाती है और शाम को बहुत सारे महमान अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर आते हैं और सोना भी बहुती सुन्दर सी फ्रॉग पहन कर बहुत बड़ा वाला केक काटती है। पार्टी में आए सभी महमान सोना को बहुत सारे गिफ्ट्स देते हैं। फिर तभी सोना ने देखा कि तारा एक कोने में खड़ी होकर ये सम देख रही है। तो सोना अपने फ्रेंडों के साथ तारा के पास जाती है और उसका मजा उड़ाते हुए कहती है। कैसित नहीं है तुम्हारी। मेरा ये ड्रेस देखो, ये गिफ्ट देखो, ये सारे बहुत महंगे हैं। तुम मेरे जैसे एश की जिंदगी सपने में भी नहीं जी सकती हो। इतना कहकर सोना अपने फ्रेंडों के साथ चली जाती है। सोना की बाते सुनकर तारा को बहुत बुरा लगता है और वो रोते हुए घर से निकल कर एक पार्क में चली जाती है। और बैंच पर बैठ कर रोने लगती है। तारो को रोता देख एक बुरी औरत उसके पास आई और बोली। क्या हुआ बेटी तुम क्यों रो रही हो। मेरे बगल में रहने वाली सोना का जनम दिन कितना धूमधाम से मनाया गया। आज मेरा भी जनम दिन है। पर देखू मैं आज के दिन भी फटे पुराने कपडों में हूँ। बस इतनी सी बात के लिए तुम दुखी हो रही हो। आपको ये इतनी सी बात लगती है पर मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तारा की बात सुनकर उस बुर्या ने एक चुटकी बजाई और उसके हाथों में एक सुन्दर सा केक आ गया। तारा, तुम्हें दुखी होने की जरूरत नहीं है। ये लो, ये केक लो। इस केक को जब तुम काटोगी और जो भी इस केक को खाएगा, वो तुम्हें दुआ देगा, जो सच हो जाएगी। लेकिन तारा, इसे सरफ तुम अपने जनम दिन पर ही काटना। अगर तुमने इस केक को उस दिन काटा, जिस दिन तुम्हारा जनम दिन ना हो, तो केक खाने वाले तुम्हें दुआ नहीं, बद दुआ देंगे, इसलिए इस बात का खास ध्यान रखना, और हाँ, ये केक कभी खराब नहीं होगा। हाँ, अच्छा मजाख कर लेती हो उम्मा, और आपको क्या लगता है, आप मुझे ये चोटा मोटा जादू दिखा कर बहला फुसला लोगी। बिटा, असल में मैं एक जादू गर्णी हूँ, अपनी जवानी में मैंने बहुत प्रकार के जादू किये हैं, पर अम्में बूरी हो गई हूँ, इसलिए अम्में उतना जादू वादू नहीं करती, पर मैंने तुम्हें दुखी देखा, तो मैंने बस ये छोटा सा लिए, तारब बहुत हैरान होती है, और उस बूरी औरत का धन्यवाद करके के घर ले आती है, और घर पहुचकर अपनी मा के आने का इंतिजार करती है, वहाँ पार्टी में उसकी मा सारा काम खत्म करके अपनी बेटी तारब को ढूंडती है, वहीं कोई उसे बताता है कि उ उसकी बेटी घर आ गई है, तो वो भी घर आ जाती है, और अपनी बेटी से पूचती है, बिटा, तुम पार्टी से इतनी जल्दी घर क्यों आ गई, और ये तुम्हारे हाथ में के कहां से आया, फिर तारब अपनी मा मालती को सारी बात बताती है, और ये भी बताती है, कि इस केक को खाने वाले के मुँझे दूआ निकलीगी जो सच हो जाएगी। अरे वा बेटा ये तो बहुत अच्छी बात है चल केक काटते हैं। फिर तारा केक काटती हैं केक काटकर केक का टुकड़ा अपनी मा को खिलाती हैं तो उसकी मा उसे दूआ देती हैं। बेटी तुम हमेशा खुश रहो और तुम्हें ये गरीबी ना देखना पड़े। उसकी मा के ऐसा कहते ही उसका घर एक बड़े आलिशान घर में बदल जाता है। ये सब देखकर सब बहुत हैरान रह जाते हैं। साथ ही बहुत खुश भी होते हैं कि अम्मा की कहीं बात सच हो गई। फिर तारा अपने बड़े से घर में खुशी खुशी रहने लगती है। अब उनके घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। उसकी मा मालती भी सोना के घर में जाडू कोशा करने का काम छोड़ देती है। ये सब देखकर सोना को तारा पर शक होता है कि ये इतनी जल्दी इतनी अमीर कैसे हो गई। फिर वो छोड़े छुपे तारा पर नज़र रखने लगती है। और एक दिन तारा अपनी मा के साथ बैठ कर उस केक के बारे में बात कर रही होती है और केक का शुक्र्या अदा कर रही होती है। खिड़के से उनकी सारी बाते सोना सुन लेती है। अच्छा तो ये सब जादूई केक का कमाल है अगर ये केक मुझे मिल जाए फिर तो मैं और भी जादा अमीर हो जाओंगी ऐसा सोचकर सोना एक दिन तारा के घर जाती है और कहती है अंटी तारा है क्या अहां बेटा वो अपने रूम में पढ़ाई कर रही है जाओ तुम उसके रूम में चली जाओ अच्छा अंटी वो पढ़ाई कर रही है तो उसे डिस्टरब क्यों करना मैं तो बस यहां से जा रही थी तो मुझे प्यास लग गई तो सोची आपके घर से पानी पीते हुए जाओं सोना को कही न कहीं ये लगता था कि पक्का उसने केक अपने फ्रिज में ही रखा होगा हाँ बिटा क्यों नहीं बैठो मैं अभी पानी लेकर आती हूँ अरे नहीं नहीं आंटी आप क्यों तकलीफ करती हो मैं खुद ले लेती हूँ तभी मालती को किसी काम से तारा आवाज लगाती है मालती अपनी बिटी के कमरे में चली जाती है तभी सोना मौका देखकर फ्रिज खोल कर वो जादूई केक लेकर जल्दी से अपने घर चली जाती है केक देखकर उसके घरवाले पूछती है अरे बेटा अभी तो हमने तुम्हारा जनम दिन मनाया था फिर तुम ये केक अब किस खुशी में काट रही हो वो मा आज मैं अपने स्कूल में डांस कॉम्पिटीचन में फर्स्ट आई हूँ ना तो इसी खुशी में समझ लीजिए सोना जल्दी से वो केक काटती है और अपने मम्मी पापा को खिलाती है केक खाते ही उसकी मम्मी कहती है बेटी तुम बहुत ही बदसूरत हो जाओ और इस आलिशान घर से एक रोल पर आजाओ और लोगों से भीक मांगो ये सुनकर सोना कहती है अरे मां अब पागल हो गई हो गया आप ये क्या कह रही हो फिर तबी अचानक उसका घर एक जोपड़ पटी में बदल गया और सोना बहुत ही बदसूरत हो गई उसके अच्छे खासे कपड़े फटे पुराने कपड़ों में बदल गए ये देखकर वो लोग हैरान रह गए अरे बेटा ये क्या हो गया अमारा घर जोपड़ी में कैसे बदल गया पता नहीं मां ये सब कैसे हुआ उन लोगों के पास खाने तक के पैसे नहीं थे इसलिए उन लोगों को मजबूरन सड़कों पर लोगों से भीक मांग कर अपना गुजारा करना पड़ता है फिर एक दिन तारा अपने कार से शौपिंग करने जा रही होती है कि तबी उसके नजर उन लोगों पर पड़ती है वो अपने गाड़े से उतर कर उनके पास चाती है और उनसे इस हालत का कारण पूशती है तबी सोना बोल दी है तारा मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारा जादूई केक चुराया था ताकि मैं तुमसे भी जादा अमीर बन सकूँ लेकिन उल्टा मैं बहुत गरीब हो गई और मेरी गलती की सजा मेरे घर वालों को भी भूगतनी पड़ रही है प्लीज मुझे माफ कर दो सोना शायद तुम्हें ये बात नहीं पता थी कि इस केक को सिर्फ अपने जर्म दिन वाले दिन ही काटना चाहिए वरना खाने वाला व्यक्ति आपको बद्दूआ देता है और वो बद्दूआ सच हो जाती है अब तुम एक साल का वेट करो जब तुम्हारा बड़े आएगा तब तुम फिर से इस केक को काटना और फिर केक खाने वाले लोग तुम्हें दूआ देंगे जो सच हो जाएगी और तुम वापस से पहले जैसी हो जाओगी इतना बोलकर तारा अपने गाड़ी में बैटकर चली जाती है सोना को अपनी चोरी पर बहुत पच्टावा होता है और उसके एक गलती का परिणाम उसके सभी घरवालों को भुगतना पड़ता है उन लोगों को एक साल लोगों से भीक मांग कर अपना गुजारा चलाना करता है